How to fix Samsung S4 Mini Conference Call Not Working Problem नमस्कार दोस्तो स्वागर आप सभी का तिकिराज यूटुब चैनल पर तो दोस्तो आज के इस वीडियो पर मैं आपको बताऊँगा कैसे आप जो है Samsung के डिवाइस पर Conference Call Not Working Problem solve कर सकते हैं तो दोस्तो यहाँ पर Conference Call के related आपको काफी सारे चीज़े जानने को मिल जाएगा क्यों ऐसा problem क्रेड होता है कैसे आपको fix करना है Conference Call कैसे चलते है कैसे काम करते है किस तरीके से आपको settings वगरा करना है ठीक है वीडियो को शुरू से लेके आन तक देखे आपका problem जरू fix हो जाएगा वीडियो शुरू करने से पहले अगर आपने चैनल को subscribe नहीं किया है तो subscribe करते हुए बेल आइकून को click करे अगर आप online पैसा कामाना चाते है तो video description पर link मिल जाएगा किसी भी problem के regarding पर आप हमें Twitter पर follow करके message कर सकते है चलिए video शुरू करते है तो दोस्तों यहाँ पर आपको सबसे पहले करना क्या आए अगर conference call काम नहीं करते है तो दोस्तों अगर आपका conference call में यहाँ पर problem आ रहा है तो आप सबसे पहले जाए अपने mobile के setting पर scroll down करके नीचे में आ जाए general management पर जाके आपको reset पर click करना है और reset network setting पर click करके reset setting पर click करना है और mobile password भर देना है ठीक है उसके बाद दोस्तों आपको यहाँ पर बेक करना है बेक करने के बाद आपको जाना है apps पर and scroll down करते हुए आपको थोड़ा सा नीचे में जाके अपना जो यहाँ पर option f1 service का तो उसको open करना है and then आपको storage पर click करना है clear data कर देना है clear data ok करने के बाद ही आपको बेक करना है और permission पर जाना है सारे permissions को allow कीजिए permissions allow करने के बाद दोस्तों आप अपने device को restart करें ठीक है restart करें अपना connections के option पर जाए mobile network को 4G पर set कीजिएगा 4G पर set होना चाहिए आपका wall calls enable होना चाहिए चाहिए network 4G mode पर होना चाहिए उसके बाद जाके आप video call प्लेस कीजिए problem fixed हो चुका होगा तो इस तरह किसे दोस्तों conference call not working problem fix कर सकते हैं by any chance अगर आपको इसके related कोई भी problem आते तो आप जाए दोस्तों आपने software update कर लिजिए ठीक है जैसे software update करेगा आपका सारे issues सारे problem solve हो जाएगा तो conference call करने के लिए दोस्तों आपको सबसे पहले तो यहाँ पर एक number को dial करना होता है ठीक है तो इस तरह के से दोस्तों यह चीज़ काम करते हैं तो एट कॉल कर दीजिए उसके बाद आपका conference call connect हो जाएगा एंडेन आप conference में बात कर सकते हैं ठीक है तो बस दूस्तों इतना ही solution में आपको आभी के लिए suggest करूँगा अगर कोई भी डिक्कते आते तो आप हमें whatsapp पर contact कर सकते whatsapp number screen पर आपको डिखाई देगा ठीक है आज के लिए बस इतना ही thanks for watching